Voltas inverter AC का जो रिमोट होता है काम कैसे करता है, सारे फंक्शन कैसे काम करते हैं, कंप्लीट वीडियो देखते रहिए। आज इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक एक बटन के बारे में हम जानने वाले हैं, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊं आपको स, आप देख सकें वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तो। तो बिना समय गंवाए हम शुरू करते हैं एक एक बटन को। सबसे ऊपर वाला आप पावर बटन देख रहे हैं, पावर का बटन ऑन ऑफ करने के काम में आता है, उसे एक बार प्रेस करेंगे एसी ऑन हो जाएगा, दूसरी बार प्रेस करेंगे एसी ऑफ हो जाएगा, सबसे पहला बटन। दूसरा आप देख सकते हैं एक माइनस और एक प्लस का बटन है, इससे क्या होता है, ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें लॉयड इन्वर्टर एसी का पूरे फंक्शन आप जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां क्लिक करके उस वीडियो को देखिए। माइनस प्लस का जो इसमें बटन है, माइनस दबाएंगे तो टेम्परेचर डाउन होगा, जो 24 टेम्परेचर आप देख रहे हैं वोल्टास एसी में वो टेम्परेचर डाउन होगा, और प्लस का बटन दबाएंगे तो टेम्परेचर ऊपर जाएगा। जिस टेम्परेचर पर सेट करना चाहते हैं उससे माइनस प्लस के बटन से आप सेट कर सकते हैं। उसके नीचे आते हैं मोड का बटन, आप देख रहे हैं मोड, एक बार प्रेस करेंगे तो हर किसी को पता है कि चार मोड होते हैं एयर कंडीशनर में। एक बार प्रेस करेंगे तो कूलिंग मोड पर होगा, दूसरी बार प्रेस करेंगे तो मॉइस्चर के मोड पे चला जाएगा। मॉइस्चर जैसे बरसात के समय में होता है ना, तो ये मोड क्यों काम में आता है मॉइस्चर का मोड, क्योंकि बरसात के समय में जब बरसात होती है बाहर तो कूलिंग कॉइल पे पूरा मॉइस्चर आता है, रूम में पूरा मॉइस्चर जैसा चिपचिपा जैसा हो जाता है। जब उस मॉइस्चर मोड पर आप ऑन करेंगे एसी, तो जब भी बरसात के समय में आप रूम में आएंगे तो पूरा आपका रूम जैसे सूखा सूखा जैसा मिलेगा। इसलिए मॉइस्चर पर एयर कंडीशनर को चलाया जाता है बरसात के समय में। एक बार फिर से प्रेस करेंगे तो वो चला जाएगा हीटिंग मोड पर। अब देखिए हीटिंग मोड काम कैसे करेगा। अगर आपके एयर कंडीशनर सिस्टम में फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा हुआ है तभी हीटिंग मोड पर काम करेगा। अगर फोर वे रिवर्सिंग वाल्व नहीं दिया है तो आपका हीटिंग मोड पर काम नहीं करेगा, केवल बस बटन दिया गया है। लेकिन हाँ, एक चीज़ है कि बटन दिया गया है, फंक्शन दिया गया है, बाद में आप हीटिंग मोड आप अपने एयर कंडीशनर को करवा सकते हैं। कूलिंग मोड दिया गया है, बस उसमें चेंजेस क्या करना है कि फोर वे रिवर्सिंग वाल्व उसमें लगाना है और आपका air conditioner heating and cooling unit बन जाएगा। अभी तो कुछ एसी में दिया जाता है, कुछ एसी में नहीं दिया जाता है, तो आपके एसी में देखना पड़ेगा कि दिया है कि नहीं दिया है। फोर वे रिवर्सिंग वाल्व नहीं दिया है तो आप उसे लगवा सकते हैं, आपका हीटिंग मोड बन जाएगा, हीटिंग और कूलिंग मोड। अब हम बात करते हैं कि एक बार और मोड पर प्रेस करेंगे तो उसमें क्या होगा, फ़ैन पर चला जाएगा, सिर्फ ब्लोअर आपका चलेगा। ट्वेंटी फोर थर्टी पर चला जाएगा आपका टेम्परेचर, उसके बाद सिर्फ ब्लोअर चलेगा, वहाँ पर कूलिंग नहीं देगा। ये होता है मोड, मोड का काम। अब उसके आगे बात करते हैं, उसके बगल में एक बटन है फ़ैन का।
फ़ैन पर आप क्लिक करते हैं तो केवल फ़ैन चलेगा, यानी कि ब्लोअर आपका चलेगा, आउटडोर आपका नहीं स्टार्ट होगा, कंप्रेसर आपका स्टार्ट नहीं होगा, कूलिंग नहीं देगा, सिर्फ फ़ैन चलेगा। इससे क्या होगा कि आपका अगर नॉर्मल हवा चाहते हैं आप और ठंडा का मौसम, तो आप फ़ैन पर चला सकते हैं, जिससे आपका बिजली भी बचेगा और कंप्रेसर भी नहीं चलेगा। कंप्रेसर नहीं चलेगा तो जाहिर सी बात है कि बिजली आपकी बचेगी। फ़ैन मोड ये होता है। तो उसमें आप हाई, मीडियम, लो जिस पर रखना चाहते हैं उस तरह उस तरह से आपका ब्लोअर चलेगा। अब हम बात करते हैं वी स्विंग, एच स्विंग। आप देखिए हॉरिजेंटल और वर्टिकल होता क्या है कि स्विंग एक नीचे ऊपर, सिर्फ नीचे ऊपर फ्लैप उसका चलता है। एक होता है कि वी वर्टिकल स्विंग जब आप करेंगे तो उसमें क्या होगा कि थोड़ा सा थोड़ा सा क्रॉस इधर होगा, थोड़ा सा क्रॉस इधर होगा, यानी कि आप चाहे लेफ्ट में करना चाहें चाहे राइट में करना चाहें, थोड़ा सा डिफरेंस होगा और हवा दूसरी तरफ, हवा का रुख बदल जाएगा, दूसरी तरफ चला जाएगा। तो ये दोनों बटन हो गया वर्टिकल स्विंग और हॉरिजेंटल स्विंग। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्लिप। स्लिप का बटन क्या काम करता है? स्लिप जब आप प्रेस करते हैं तो उसमें होता क्या है कि टेम्परेचर ऑटोमेटिक काम करने लगता है। जैसे जैसे रात होती जाती है, हर किसी को पता है कि रात होती है तो टेम्परेचर डाउन होता है, तो ऑटोमेटिक वो टेम्परेचर वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। जैसे आप 24 पे सेट करते हैं, थोड़ी देर के बाद 25 पे हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद 26 पे हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद 27 पे हो जाएगा। मतलब कंप्रेसर थोड़ा थोड़ा चलने लगेगा, थोड़ा सा कंप्रेसर चलेगा फिर बंद हो जाएगा, फिर वो 28 तक 30 तक इस तरह से जाएगा। उसके बाद एसी बिल्कुल कंप्रेसर बंद हो जाएगा, चलना चलेगा नहीं। आपका नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल आपका रूम ठंडा रहेगा और थोड़ा सा कंप्रेसर चलेगा बंद होगा, थोड़ा सा चलेगा बंद होगा। इस तरह से स्लीप मोड काम करता है। अब देखिए बीच में तीन बटन दिए गए हैं, उसका कोई मतलब नहीं है। आपके रिमोट में हो सकता है कि ये तीनों बटन ना दिए गए हों जो एयर कंडीशनर सिस्टम के साथ में आता है। ये यूनिवर्सल रिमोट है जिसमें तीन बटन फालतू दिए गए हैं, जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है। अब हम बात करते हैं कि नेक्स्ट बटन की लैंप। लैंप क्या काम करता है? आपके डिस्प्ले में आप देख सकते हैं कि उसमें 24 जो टेम्परेचर आप सेट करते हैं उसका लाइट जलता है टेम्परेचर, जिससे क्या होता है कि रूम अगर रूम में अगर सोए हैं आप रात में तो डिस्टर्बिंग होती है किसी किसी को, तो अगर लैंप का बटन दबाएंगे तो 24 जो उसमें जो भी टेम्परेचर सेट किए रहेंगे वो लाइट बंद हो जाएगा, बिल्कुल अंधेरा हो जाएगा। और आप अगर उसे वापस से जलाना चाहते हैं टेम्परेचर ताकि दिखे, तो आप फिर से लैंप पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि टेम्परेचर आपसे आपको दिखने लगेगा। नेक्स्ट हम बताते हैं सेवा का बटन। सेवा बटन क्लिक करते हैं तो एक एक मिनिमम आप टेम्परेचर पे चला जाता है 24 पर और उसी का रहता है। जैसे कि अगर आप एसी को आप कम करना चाहते हैं, ज़्यादा करना चाहते हैं तो बिल्कुल मेंटेन टेम्परेचर पर चलेगा। आपके रूम में जितनी कूलिंग होनी चाहिए उतना ऑटोमेटिक कूलिंग वो कर देगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं टर्बो का बटन है। टर्बो का बटन क्या काम करता है? टर्बो का जो बटन होता है ना, उसे जब आप प्रेस कर देते हैं तो बाहर से आप आते हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी है, पसीना, तो टर्बो के बटन पर क्लिक करते ही बहुत तेज़ी से ब्लोअर हाई स्पीड में चलने लगता है और बहुत तेज़ी से देता है। उसके बाद बात करते हैं कि टाइमर ऑन और टाइमर ऑफ। ये तो आपको पता हो ना हो, लेकिन हर किसी को पता होता है टाइमर ऑन टाइमर का कि अगर किसी भी टाइमर पर आप लगाना चाहते हैं, जैसे कि एक घंटे के बाद बंद होना हो जाना चाहिए तो टाइम पर आप सेट हो जाएगा। उसके बाद टाइमर ऑफ जो है, टाइम कितने बजे अपना एसी बंद करना चाहते हैं, जैसे आप कितने बजे एसी को चलाना चाहते हैं, कितने बजे बंद करना चाहते हैं, उस पर टाइमिंग आता है, उस टाइमर से आप सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है टेम्प, टेम्प लिखा हुआ है जो ना, वो टेम्प पर जब क्लिक करेंगे तो आपके रूम में जितने टेम्परेचर है, जैसे आप 21 पर 24 पर आप सेट किए हुए टेम्परेचर, उस टेम्परेचर पर क्लिक करते ही क्या होगा कि जो रूम टेम्परेचर है वो शो हो जाएगा, वहाँ पर शो होने लगेगा। इस तरह से टेम्परेचर का बटन होता है। वाईफाई दिया गया है ना, वाईफाई को जिस एयर कंडीशनर में सपोर्ट दिया जाता है वाईफाई का उसी में काम करता है, और कुछ एयर कंडीशनर वाईफाई सपोर्ट नहीं दिया है, सिर्फ बटन दिया गया है तो वाईफाई काम नहीं करेगा। अगर आपको दिया होगा आपके एयर कंडीशनर सिस्टम में तो वाईफाई तब काम करेगा। इस तरह से ये होता है वोल्टास इन्वर्टर एयर कंडीशनर का रिमोट का पूरा फंक्शन। मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसे बताने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। बेल आइकन को प्रेस करते ही आपको जितनी भी वीडियो मैं बनाऊंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और वीडियो को आप देख सकते हैं सबसे पहले। तो ये छोटा सा वीडियो था आज के लिए। मुझे लगता है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को, क्योंकि जितने भी एयर कंडीशनर हैं सबके रिमोट के फंक्शन में बताने वाला हूँ एक एक करके। अगर आपका एयर कंडीशनर किसी और कंपनी का है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक रखिए ताकि जितनी भी मैं रिमोट के फंक्शन के बारे में बताऊँ आपको नोटिफिकेशन मिले और वीडियो को आप देख पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक और एक नए एयर कंडीशनर के साथ में।